ये Class 5 का SST बुक है और ये चैप्टर है 13। इस चैप्टर का नाम है राष्ट्रीय प्रतीक। तो इसी से संबंधित दिया हुआ है कि हमारे देश में कितने तरह की चीज़ें हैं जिसे राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त है, और मैं समझता हूँ कि सभी बच्चों को जानना चाहिए इसके बारे में। तो यहाँ पे इस चैप्टर में इसी तरह का सारे चीज़ों के बारे में दिया हुआ है, तो हम लोग आइए इसको पढ़कर देखते हैं। मैं इस चैप्टर को आप लोगों को कम्प्लीटली पढ़कर नहीं बतलाऊंगा, यहाँ पे मैं एक सरसरी निगाह से पढ़ूंगा, आप लोग इसको डिटेल में पढ़ लेंगे स्वयं, और इसका मैं क्वेश्चन आंसर बना के दे दूंगा आप लोगों को। हमने चतुर्थ कक्षा में अपने देश के कुछ राष्ट्रीय प्रतीकों के विषय में पढ़ा था। तो पहले ही बतला रहा है कि हम लोग क्लास 4 में पढ़ चुके हैं और ये हमारे गौरव गरिमा तथा स्वाभिमान के प्रतीक हैं, हमारे लिए सम्मानीय है। इस पाठ में राष्ट्रीय प्रतीकों के विषय में कुछ और जानकारियाँ प्राप्त करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ दिया हुआ है ये तिरंगा झंडा जो दिया हुआ है हमारा राष्ट्रीय ध्वज है। यहाँ पे लिखा हुआ है राष्ट्रीय ध्वज, जिसको हम लोग 15 अगस्त 26 जनवरी में फहराते हैं। दिल्ली में लाल किला पर 15 अगस्त को प्रधानमंत्री और 26 जनवरी को राष्ट्रपति इसी तिरंगा को फहराते हैं। स्कूलों कॉलेज, कॉलेजों में फहराया जाता है। और इसके बारे में थोड़ा सा दिया हुआ है यहाँ पे, स्वतंत्रता आंदोलन के समय मैडम कामा नाम की एक भारतीय महिला ने इसी रंग के ध्वज को राष्ट्र ध्वज बनाने का सुझाव दिया था। सबसे पहले मैडम कामा ने ही इस तरह के झंडे के बारे में बतलाया था राष्ट्रीय ध्वज के रूप में फहराने के लिए, वही हमारा राष्ट्रीय ध्वज बना और बाद में इसे ही बनाया गया। इसमें तीन रंग होने का अलग-अलग जो है इसमें कारण है। केसरिया क्या है ये हमें बतलाता है शौर्य एवं वीरता के बारे में बतलाता है। सफ़ेद रंग शांति और विश्व बंधुत्व का प्रतीक है। हरा रंग धन धान्यपूर्ण समृद्धि का प्रतीक है। सफ़ेद रंग की पट्टी के मध्य में एक यहाँ पे चक्र आप लोगों को दिखाई देता होगा, तो ये चक्र जो है अशोक चक्र इसको बोला जाता है, उसके राज चिन्ह से लिया गया था। और ये बतलाता है लगातार प्रगति के बारे में बतलाता है, हमें चलते रहने के लिए, हमें काम करने के लिए बतलाता है कि अपने काम में हमें 24 आवर लगे रहना है, तो इसीलिए इसमें 24 स्पॉक्स दिया हुआ है। ये जो लाइनिंग लाइनिंग दिया हुआ है ये 24 है। तो इतना इसके बारे में जानना है। इसके बाद राज चिन्ह जो है, राष्ट्र चिन्ह, ये भी अशोक स्तंभ से ही लिया गया है। राष्ट्रीय चिन्ह ये जो है ये 4 शेर इसमें रहता है, इसमें दिखाई पड़ता है 3, तो ये जो चिन्ह है वो राष्ट्रीय चिन्ह है हमारा। ये आप लोगों को जैसे कोर्ट का कागज़ वगैरह जो होता है उसमें मिलेगा। उसके बाद इसमें और चीज़ें यहाँ पे बतलाया गया है। यहाँ पे ये चक्र है और इधर एक तरफ एक सांड रहता है और एक घोड़ा रहता है। और इसमें नीचे में यहाँ पे लिखा रहता है सत्यमेव जयते। तो सत्यमेव जयते जिसका अर्थ है सत्य की विजय होती है, और यही सच है, सत्य की ही विजय होती है। राष्ट्रीय गान जो जनगण हम लोग गाते हैं वो राष्ट्रीय गान है, इंग्लिश में इसको नेशनल एंथम कहा जाता है। और इसको गाते समय हमें सावधान की स्थिति में खड़ा रहना चाहिए। अपने राष्ट्रीय गान को गाने के लिए हमें 52 सेकंड में गाना चाहिए, यहाँ पे जैसा कि बतलाया गया है सावधान की स्थिति में खड़े रहना चाहिए। और राष्ट्रीय गीत जो है हमारा ये वंदे मातरम करके हम लोग गाते हैं पंद्रह अगस्त छब्बीस जनवरी में, तो इसको लिखा था बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय और उनका एक उपन्यास था आनंद मठ, इसमें उन्होंने लिखा था। तो ये काफ़ी लंबा है, लेकिन इसका प्रथम भाग जो है उसी को लिया जाता है और उसी को जो है वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत के रूप में गाया जाता है। उसके बाद राष्ट्रीय भाषा जो है, वैसे तो हमारे देश में कई सारी भाषाएं हैं और इसको हमारा संविधान ने मान्यता दिया है, पंद्रह भाषाओं को मान्यता दिया हुआ है, तो जिसमें से सभी भाषाओं को एक सूत्र में बांधे ऐसा जो है हिंदी को राष्ट्रभाषा का स्थान दिया गया है। तो कई क्षेत्रों में हिंदी नहीं बोला जाता है, लेकिन फिर भी वहाँ पे हिंदी की पढ़ाई अभी की जाती है, करवाई जाती है स्कूलों में। और यहाँ पे जो उसके लिए एक केंद्र है, एक संस्था है, केंद्रीय हिंदी संस्थान, वो कार्य करती है कि हिंदी जो है देश में ज़्यादा से ज़्यादा फैले। तो राष्ट्रीय पुष्प यहाँ दिया हुआ है, कमल को राष्ट्रीय पुष्प की मान्यता दी गई है और यह कीचड़ में उगती है, आप लोग तो जानते ही हैं। यह स्वच्छता, सुंदरता एवं पवित्रता का प्रतीक है। राष्ट्रीय कमल के राष्ट्रीय पुष्प के बारे में बतलाया गया है। राष्ट्रीय पक्षी जो कि काफ़ी सुंदर, सबसे सुंदर पक्षी माना जाता है राष्ट्रीय पक्षी मोर को। तो मोर जब बारिश होती है उस समय अपने पंख को फैलाकर नाचने लगता है, उस समय देखने में बहुत ही वो सुंदर दिखाई देता है। यहाँ पे दिया हुआ है मोर राजस्थान में अधिक संख्या में है, इसके शिकार करने पर प्रतिबंध लगा हुआ है। तो यह हम लोगों को देखने के लिए विशेष करके राजस्थान में मिलेगा, इधर भी कहीं जंगलों में आप देखेंगे तो वहाँ भी मिल जाएगा। उसके बाद राष्ट्रीय पशु के बारे में दिया हुआ है यहाँ पे, तो राष्ट्रीय पशु पहले सिंह था, बाद में शेर को बना दिया गया। यहाँ पे बतलाया जा रहा है पहले शेर था, लेकिन अब जो है हमारा राष्ट्रीय पशु बाघ घोषित किया गया है। तो इकहरा लंबा, इसका जो विशेषता बतलाया गया है, शरीर लंबा शरीर, तेज आंखें, दौड़ने में तेज, लंबी छलांग, फुर्ती व चुस्ती इसकी विशेषताएं हैं। तो बाघ कहाँ कहाँ मिलता है, यहाँ पे इंडिया में विशेष करके कहाँ मिलता है वहाँ पे बतलाया गया है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, असम, बंगाल के जंगलों में पाया जाता है। इसका शिकार करना भी प्रतिबंधित है, जिसका शिकार करना सरकार तरफ से बंद कर दिया गया है। राष्ट्रीय पंचांग, पंचांग जो है हम लोग ईस्वी सन जो आज का डेट तारीख जो देखते हैं वो हम लोगों का नहीं है, एक्चुअली वो अंतर्राष्ट्रीय है, विदेशी है। हमारे देश में दूसरा शक संवत या विक्रम संवत जो है वो यूज होता है, पूजा पाठ वगैरह जितना भी होता है वो उसी से चलता है, विक्रम संवत या शक संवत से। मुसलमान लोग हिजरी सन का उपयोग करते हैं। यहाँ पे बतलाया गया भारत सरकार ने शक संवत को उन्नीस सौ सत्तावन में राष्ट्रीय पंचांग के रूप में मान्यता प्रदान की है। शक संवत को नेशनल पंचांग के रूप में, नेशनल कैलेंडर के रूप में इसको मान्यता प्राप्त किया है। यह संवत सम्राट शालिवाहन द्वारा शकों को परास्त कर उनको देश से बाहर निकाल देने के अवसर को स्मरण रखने के लिए प्रारंभ किया था। तो इसको शुरुआत किया था एक सम्राट था शालिवाहन, उन्होंने शुरुआत किया था जब शकों को देश से बाहर निकाल दिया था। तो इस समय को याद रखने के लिए उन्होंने इस कैलेंडर का उपयोग किया, चलाना शुरू कर दिया। तो इसके बारह मास है, मतलब बारह महीने हैं, चैत से शुरू होता है और फागुन में इसका समाप्ति होता है और यह बाईस मार्च को आरंभ होता है। हर वर्ष, प्रति वर्ष बाईस मार्च को प्रारंभ होता है। इसमें पूरे तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। तो इस तरह का ये उपयोग होता है। कहाँ पे, यहाँ पे दिखाई दे रहा है शासकीय पंचांग, डायरियों, पत्र व्यवहार तथा कामकाज में इसका प्रयोग देश भर में होता है। इसके अलावा राष्ट्रीय चीज़ों में यहाँ पे दिखाया गया है आम है राष्ट्रीय फल और राष्ट्रीय वृक्ष पेड़ बरगद है। हमारे राष्ट्रीय खेल हॉकी है, जिससे भारत विश्व में महत्वपूर्ण स्थान पर रहा है। हमारे ये प्रतीक, हमारे ये राष्ट्रीय प्रतीक राष्ट्रीय एकता को प्रकट करते हैं तथा अपनी विशेषताओं के अनुसार हमें कुछ सीख भी देते हैं। हमें इनके प्रति आदर का भाव रखना चाहिए। जितनी भी राष्ट्रीय चीज़ें हैं उनको सम्मान देना चाहिए, उसके प्रति आदर का भाव रखना चाहिए। तो इस तरह से कई सारी चीज़ें हैं राष्ट्रीय चीज़ें, जैसे कि इसमें और भी कुछ होता है जो कि नहीं दिया हुआ है, जैसे राष्ट्रीय मिठाई हो गया और राष्ट्रीय फसल हो गया, इस तरह की और भी चीज़ें हैं। तो इसको आप कहीं ना कहीं आपको किसी बुक में मिलेगा। और इस चैप्टर में ये क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यहाँ पे वन नंबर में हो गया और टू नंबर में यहाँ पे जो दिया हुआ है एक्चुअली ये सही यहाँ पे टिक लगा हुआ है, इसलिए मैं आप लोगों को लिख कर नहीं दूंगा, आप यहाँ से ही देख लें। क्वेश्चन नंबर टू में सही या गलत के सामने सही या गलत का चिन्ह लगाना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ वंदे मातरम हमारा राष्ट्रीय गान है, तो वंदे मातरम हमारा राष्ट्रीय गान नहीं है, राष्ट्रीय गीत है। राष्ट्रीय गान जो है जनगण है। आम आम हमारा राष्ट्रीय फल है, तो आम हमारा राष्ट्रीय फल है, ये सही है। शक संवत में तीन सौ चौंसठ दिन होते हैं, बिल्कुल नहीं, तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। हमारा प्राचीन राष्ट्र ध्वज तिरंगा था, तो राष्ट्र ध्वज हमारा प्राचीन झंडा नहीं था, उस समय जो भगवा कलर का एक झंडा था वो जो है हमारा प्राचीन झंडा था। राष्ट्र ध्वज का हरा रंग धन धान्य और समृद्धि का प्रतीक है, तो ये बिल्कुल सही है, हरा रंग जो है समृद्धि का ही प्रतीक है। उसके बाद इसका क्वेश्चन नंबर थ्री दिया हुआ है यहाँ पे, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, तो यहाँ पे इसका आंसर देना है। और क्वेश्चन नंबर फोर, सही विकल्प पे टिक लगाना है, तो यहाँ बिल्कुल सही दिया हुआ है, इसलिए मैं आप लोगों को इसका आंसर नहीं दूंगा फोर नंबर का। तो यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, राष्ट्रगान कितने समय में गाया जाना चाहिए, फिफ्टी टू सेकेंड। राष्ट्रगान व राष्ट्रगीत गाते समय किस स्थिति में खड़े रहना चाहिए, सावधान की स्थिति में खड़ा रहना चाहिए, यहाँ पे टिक लगा हुआ है। राष्ट्रीय फल क्या है, तो आम राष्ट्रीय फल है, यहाँ पे टिक लगा हुआ है। हमारा राष्ट्रीय पुष्प क्या है, कमल, राष्ट्रीय पुष्प कमल है। शक संवत प्रतिवर्ष किस किस तिथि को प्रारंभ होता है, तो इसमें बतलाया गया था बाईस मार्च को, तो ये बिल्कुल सही है। मैं आपको यहाँ पे एक क्वेश्चन दिखा देना चाहता हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग हुआ है, गलत लिखा गया है। यह है क्वेश्चन नंबर वन का अंगा नंबर में यहाँ पे राष्ट्रीय पशु चीता, तो यह राष्ट्रीय पशु चीता लिखा हुआ है, जबकि बाघ होना चाहिए। किन किन प्रदेशों में अधिक पाया जाता है, तो यहाँ पे ये मिसप्रिंटिंग हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ।
यह है चैप्टर 13 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 1 में निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। हमारा राष्ट्रीय गीत क्या है? इसकी रचना किसने की थी? हमारा राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। इसकी रचना बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने की थी। राष्ट्रीय पुष्प कमल किन बातों का प्रतीक है? राष्ट्रीय पुष्प कमल स्वच्छता, सुंदरता एवं पवित्रता का प्रतीक है। राष्ट्रीय पंचांग के लिए किस संवत को मान्यता दी गई है? यह कब से प्रारंभ होता है? राष्ट्रीय पंचांग के लिए शक संवत को मान्यता दी गई है। यह संवत प्रतिवर्ष 22 मार्च को प्रारंभ होती है। राष्ट्रभाषा हिंदी के प्रचार प्रसार हेतु कौन सी संस्था कार्य करती है? राष्ट्रभाषा हिंदी के प्रचार प्रसार हेतु केंद्रीय हिंदी संस्थान कार्य करती है। राष्ट्रीय पशु बाघ किन प्रदेशों में अधिक पाया जाता है? राष्ट्रीय पशु बाघ मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, असम और बंगाल में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 3, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। हमारे राष्ट्रीय ध्वज में केसरिया रंग किस बात का प्रतीक है? राष्ट्रीय ध्वज में केसरिया रंग शौर्य एवं वीरता का प्रतीक है। सफेद रंग पर अंकित चिन्ह क्या है और कहाँ से लिया गया है? सफेद रंग की पट्टी में अंकित चिन्ह एक चक्र है, इसे सम्राट अशोक के राजचिन्ह से लिया गया है। हमारा राष्ट्र चिन्ह किस सम्राट का राजचिन्ह था? हमारे राष्ट्र चिन्ह में क्या-क्या अंकित है? तीन शेर दिखाई देने वाले राष्ट्र चिन्ह में चक्र अंकित है, यह धर्म चक्र है। ठीक इसके नीचे हमारा ध्येय वाक्य सत्यमेव जयते अंकित है। सत्यमेव जयते का क्या अर्थ है? सत्यमेव जयते का अर्थ है सत्य की विजय होती है। यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।